Your Excellency, President Emmanuel Macron, भारत दिवन फ्रांस के सम्मानित डेलिगेशन्स, फ्रेंट्स, बॉंस्वाब, नमस्कार। सबसे पहले मैं अपने परम्मित्र, President Macron को हार्दिक धन्यवाद देता हूँ, उन्होंने इस ऐतियासिक Heritage साइट में मेरे डेलिगेशन का और मेरा बहुत भव्य और भहुत स्ने से स्वागत किया। यह मेरे लिए एक यादगार पल है। G7 समीट के लिए राश्पती मैक्रोन भारा, हामंत्रा, भारत और फ्रांस के बीच, स्ट्राटेजिक पार्टर्शिप और मेरे प्रती उनके मैत्री भाव का उधारन है। आज हमने बहुत लंबी बातचित की। और G7 की जो एजिंडा है, जिसका नेत्रुत तो फ्रांस कर रहा है। उसमें पूरी तरह सफलता मिलें। और भारत को जो सहयोग अपेक्षित हैं, वो सहयोग को रुप से आपको प्राप्त हो। यह भारत का हमेशा संकल्प रहेगा। बायो डाइवर्सिटी हो, क्लाइमेट चेंज हो, कुलिंग और गैस के इशूज हो। इन सभी विश्यों पर भारत सद्यों से, परंपरा से, संस्कृती से, संस्कार से, प्रकृती के साथ तालमेल करके ही जीने के पक्षका रहा है। प्रकृती का विनावस कभी भी मानव कल्यान के लिए उपकारक नहीं हो सकता है। और उन्स विश्यों का इनिस्टिव जी सेवन समीट में जब हो रहा है, तब भारत को और खुशी के लिए ये पल है। फ्रेंट्स, भारत और फ्रांस के बीच सम्मंद सैकडो साल पुराना है। हमारी दोस्ती किसी स्वार्थ पर नहीं, बलकि लिबर्टी, एक्विलिटी और फैटेनलिटी के ठोस आदर्सों पर ठीकी है। यही कारण है कि भारत और फ्रांस ने कंदे से कंदा मिलाकर आजादी और लोककंत्र की रक्षा की हैं, फाजिजम और एक्ष्टिमिजम का मुकाबला किया है। फर्स्ट वर्ल वर के दोरान हजारों भारतिय सहिनिकों का बलिदान आज भी फ्रांस में याद किया जाता है। आज हातंगवाद, क्लाइमेट चेंज, एन्वार्मेंट और टेक्नोलोजी के समावशी विकास की चुनावतियों का सामना करने के लिए फ्रांस और भारत एक साथ मजबूती से खड़े हैं। हम दोनों देशों ने सिर्फ अच्छे-च्छी बाते ही नहीं कि ठोज कदम भी उठाएगे। International Solar Alliance भारत और फ्रांस की ऐसी ही एक सफल पहल है। Friends, दोज असकों से हम strategic partnership की रहा पर चल रहे हैं। आज फ्रांस और भारत एक दुसरे के भरोसे मंद पार्टनर है। हमारी कठिनाईयों में हमने एक दुसरे का नजरिया समझा है और साथ भी दिया है। Friends, President Macro और मैंने आज हमारे समंधों के सभी पक्षों पर विस्तार से चलता की। साल 2022 में भारत की आज हाज़ी को 75 साल होंगे। तब तक हमने New India के लिए कई लक्षर खे हैं। हमारा प्रमुक उद्देश है भारत को 5 ट्रिलियन डॉलर की एकनोमी बनाना। विकास के लिए भारत की आवशक्ताओं में। French Enterprise के लिए स्वर्निम अवसर है। अपने आर्थिक सहयोग को बढ़ाने के लिए हम स्कील डवलक्मेंट, सिविल एविशन, आईटी, स्पेस और अन्य भावत से खेत्रों में नए इनिसेटिव के लिए तत्पर है। Defense Corporation हमारे समंधों का एक मजबूत स्थम्भ है। मुझे पसंदता है कि विभिन परियोजना उपर हम अच्छी प्रगति कर रहे हैं। 36 Rafale में से पहला विमान अगले महिने भारत को सौपा जाएगा। हम टेकनलोजी और को प्रोडक्शन में सयोग बढ़ाएंगे। France पहला देश हैं जिसके साथ हमने New Generation Civil Nuclear Agreement साहिन किया है। हमने अपनी कंप्रियों से अगर किया है। वे जेतापूर प्रजेक पर तेजी से आगे बढ़े और बिजली की कीमत को भी धान में रखे। यह अभी खुशी की बात है कि दोनों और से टूरिजम में बढ़ोत्री हो रही है। लगबक 2.5 लेक फ्रेंच परियाटक और 7 लेक भारतिय परियाटक हर वर्ष एक दुसरे के देश में आते हैं। विद्यार्थियों के आदान पुदान को हायर एजुकेशन के ख्षेत्र में विशेश रुप से बढ़ाना चाहिए। 2021-2022 में पूरे फ्रांस में भारतिय सांस्कृतिक फेस्टिवल नमस्ते फ्रांस का अगला एडिशन होगा। मुझे आशा है कि भारत की विविद्यतापून सांस्कृति में यह फेस्टिवल फ्रांस के लोगों की रूची को और गहरा करेगा। मैं जानता हूँ कि योग फ्रांस में बहुत लोगप्रिया है। मुझे आशा है कि फ्रांस में मेरे और भी बहुत से दोस्त इसे स्वस्त जीवन शैली के रूप में अपनाएंगे। फ्रेंड्स मैंने ग्लोबल चैलेंजी के लिए भारत और फ्रांस के स्योग के महत्व के और इशारा किया था। हम दोनों देशों को आतंकवाद और रेडिकलाजेशन का लगातार सामना करना पड़ रहा है। क्रॉस बॉर्डर टर्रिजम का मुकाबला करने में हमें फ्रांस का बहुमुल्य समर्थल और सहयोग मिला है। इसके लिए हम प्रसिडेंड मैक्रो का धन्यवाद देते हैं। हमने सिकुरिटी और काउंटर टर्रिजम पर सहयोग को व्यापक बनाने का इरादा किया है। मेरिटाइम और साइबर सिकुरिटी में भी हमारे बढ़ते सहयोग को और मजबूत करने का फैसला भी हमने किया है। मुझे प्रसनता है कि साइबर सुक्यूरिटी और डिजिटल टेक्नोलोजी के समन्द में एक नए रोड में पर हम सहमत हुए हैं इन्जियन ओशन खेत्र में हमारा ओप्रेशनल कोपरेशन तेजी से आगे बढ़ रहा है इस खेत्र में सुरक्षा और सभी के लिए प्रगती करने में यह सहयोग महत्मपुन होगा फ्रैंट्स मैं अपने अभिन्न मित्र प्रसेडंट मैक्रो को इस चुनावतिपुन समय में एक नए वीजन उत्सा और कुसलता के साथ फ्रांस और जी सेवन के नित्रुत्व के लिए अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूँ एक्सलेंसी इस प्रयास में 1.3 बिलियन भारतियों का पूरा सहयोग और समर्थन आपके साथ है हम दोनों देश मिलकर सुरक्षित और सम्रुद्ध विश्व का मार्ग प्रसस्त कर सकते हैं वियार्टिज में जी सेवन समीट में भाग लेने के लिए मैं उत्सुख हूँ और इस समीट के लिए आपको और पूरे फ्रांस को अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूँ आपके स्नेहपूर्ण निमंत्रन के लिए एक बार फिर बहुत बहुत आभार प्रगड करता हूँ धन्यवाद मर्शिवको अवबुआ